हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Vivek Mishra Trading में। डेस इन्वेस्टर हम लोग जिस कंपनी के ऊपर बात करने वाले हैं टिन प्लेट कंपनी है। देखिए ट्रेस, टिन प्लेट जो है एक टाटा Steel की सब्सिडीज है, सभी को ही पता ही है। तो इसके क्वार्टर टू के नतीजे आ गए हैं ट्रेस, तो कैसे आए हैं नतीजे उसको हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इसके चार्ट पे बात करेंगे, कहाँ पे बाई करना चाहिए, क्या long term व्यू है और बाकी सारी चीज़ें आपको यहाँ पे पता लगने वाली हैं। तो make sure to subscribe our channel, notification भी ऑल पे रखिए जिससे कोई भी नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। बाकी आप टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसका भी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। वहाँ पे भी मैं sharemarket से रिलेटेड dividend अनाउंसमेंट के लिए मुख्य रूप से ज्वाइन करिए, क्योंकि बहुत सी कंपनियों का वहाँ पे मैं पोस्ट करता रहता हूँ। जो भी अपडेट आता है उसका भी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ ज्वाइन कर सकते हैं। जिन लोगों ने यूट्यूब पे ज्वाइन कर रखा है उनका बहुत बहुत thank you. अगर आपका कोई ज्वाइन करने के साथ ट्रेस क्या बेनिफिट है मैं वो आपको बता देता हूँ। आप ज्वाइन अगर कर लेते हैं तो आप किसी भी शेयर पे पर्सनल आपको अगर किसी पे वीडियो बनवानी है तो आप कम्युनिटी पोस्ट में जाके उसके ऊपर राय चाहिए, कुछ भी चाहिए आप पूछ सकते हैं। आपको एक अलग बैच मिल जाता है आपके नाम के साथ रहता है, तो मुझे पता लग जाता है कि आपने वीआईपी मेंबरशिप ज्वाइन कर रखा है और उसके चलते मैं फिर आपके जो भी रिप्लाईज़ हैं वो भी सबसे पहले आते हैं, क्योंकि बाकी जो दोस्त हैं मेरे वो सबसे पहले उनका ही रिप्लाई या उनका ही रिकमेंड करते हैं बताने के लिए। चलिए अभी हम लोग इसको समझते हैं ट्रेस कैसे आए हैं टिन प्लेट के। देखिए लास्ट टाइम जो हम लोगों ने डिस्कस किया था ट्रेस, तो लास्ट टाइम नहीं कहूँगा मैं कि वन ईयर पहले जो कंडीशंस थी उसको जब हम लोग देखते हैं तो कितना चेंजेस आया है। वहाँ पे देखिए अर्निंग पर शेयर ट्रेस 7.9 बिलियन की थी, ठीक है, और जो इसकी मार्केट कैपिटल थी वो 14 बिलियन के अराउंड थी। और अभी इन चीज़ों को देखना कितना बेहतर ग्रोथ हुआ है लास्ट टाइम से। तो ट्रेस ये देखिए लेटेस्ट डाटा है, यहाँ पे 16.6 हो चुका है। मतलब जो इसका आपको मैं कहूँगा अर्निंग पर शेयर है वो तो बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपको यहाँ पे डबल होता हुआ दिखाई देगा। मार्केट कैपिटल भी डबल है, डबल से भी ऊपर है, 14 बिलियन था यहाँ पे, अभी वहाँ पे 32 बिलियन हो रखा है। तो क्लियरली यहाँ पे भी बेहतरीन ये नंबर आ जाते हैं। तो इस हिसाब से ट्रेस जो कंपनी है वो काफ़ी तगड़ी ग्रोथ हुई है। आपको दिखेगा कि नंबर में भी काफ़ी बड़ी जंप है, फाइनेंशियल कंडीशंस में भी काफ़ी बड़ी जंप है। बाकी ओवरऑल 117% का रिटर्न भी प्रोवाइड किया है कंपनी ने। ये तो 140 हम लोगों ने जब इसको डिस्कस किया था एक सौ दस रुपये, एक सौ पंद्रह रुपये के अराउंड था। अब तो वो वन ईयर के हाई लो में भी नहीं आएगा क्योंकि वो उससे पीछे चला गया है। तो इस तरीके से है। अभी नतीजे हैं ट्रेस कैसे, तो उसी को हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करते हैं। टिन प्लेट आपको पता ही है टाटा Steel की सब्सिडीज है। देखिए यहाँ पे मेंशन है, वैसे नॉर्मली हर किसी को पता है जो इसमें इन्वेस्टमेंट कर रखा है, फिर भी अगर आपको नहीं पता तो यहाँ से अपडेट है। मार्केट कैपिटल की बात करें टेस्ट तो 3251 करोड़ की है। बुक वैल्यू एट्टी रुपीज़ एट्टी पैसे है, पर बुक वैल्यू से अब अब trade कर रहा है शेयर, पर इससे कोई घबराने वाली बात नहीं है क्योंकि प्रॉफिट ग्रोथ और सेल ग्रोथ जो पिछले बारह महीने की रही है, प्रॉफिट देखिए 181 परसेंट बढ़ा है। लास्ट ईयर ट्रेस मुख्य रूप से रिकमेंड करने का यही था क्योंकि काफ़ी टाइम से लॉकडाउन था, बाकी चीज़ों की गिरावट थी, मार्केट अच्छे से वर्क नहीं कर रही थी, प्राइस बढ़ने जरूर थे ही क्योंकि डिमांड इतनी ज़्यादा थी और फिर उसके बाद सप्लाई क्योंकि कम थी तो लोग कंपनियों के पास फ़ायदा ही फ़ायदा था हर जगह पे, तो उन्होंने रेट भी इंक्रीज़ किया, फिर Steel का भी रेट इंक्रीज़ हो गया, तो उसके चलते कंपनियों को बहुत बहुत ज़्यादा प्रॉफिट हुआ। इसीलिए ये मुख्य रूप से जितनी भी Steel की कंपनियां थी, आपको टाटा Steel का आपको मेरे यूट्यूब पे मिल जाएगा वीडियो, अगर आपको उसको भी कंफर्म करना है तो, वैसे कोई ज़रूरत नहीं है, मैं जस्ट बता रहा हूँ आपको। तो उसमें हम मैं आपको आपको एक्सप्लेन कर रहा था थ्री हंड्रेड फोर्टी एट रुपीज़ के अराउंड टाटा Steel था, अभी तो बारह सौ से ऊपर है। तो अब उसके अंदर मैं आपको एक चीज़ बताया था कि देखिएगा ट्रेस, जो भी Steel सेक्टर में आ रही हैं कंपनियां, उसी तरीके से सेल भी तीस रुपये के अराउंड थी, वो भी एक सौ पचास तक गई। तो इस तरीके से बहुत सारी, वेदांता हो गया, वो नब्बे रुपये के अराउंड trade कर रहा था, वो भी तीन सौ से अब अब अभी trade कर रहा है। तो इस हिसाब से टिन प्लेट को ही देख लीजिए, ये भी एक तरीके से, तो ये कंपनियां long term बेसिस पे अभी भी अच्छी हैं, कोई इसमें दिक्कत नहीं है, अच्छी खासी इसमें प्रमोटर्स की होल्डिंग है, आर ओ ई नॉर्मल है, ठीक ठाक है, आर ओ सी काफ़ी बेहतरीन है, फेस वैल्यू कंपनी का टेन है, रिटर्न ऑन एसेट अच्छा है, क्यू ऑन क्यू वाइज जो इसके नतीजे हैं वो भी 9.2% ग्रोथ हुआ है इनका। तो आपको और यहाँ पे चार्ट में आप ट्रेंड देखेंगे शेयर का, वो भी बहुत बेहतरीन पॉजिटिव है। प्रो कॉन्स पे जाएंगे, डेप्ट फ्री है कंपनी, अच्छा खासा रिटर्न प्रोवाइड किया था इस बार का जो नतीजे का था एक्सपेक्टेशन वो भी काफ़ी बेहतरीन था और उसी हिसाब से आए भी हैं। हेल्थी dividend पे आउट भी मेंटेन कर रही है कंपनी। बस एक चीज़ रही जो मैंने आपको बताया कि नॉर्मल है ये 12.2%, तो वो चीज़ थोड़ा नॉर्मल ही रहा इसका। बाकी इसके Quarterly results पे अब बात करते हैं। आपको सितंबर का देखना है जो अभी आया है, जून का देखना है उसके बाद, और लास्ट ईयर का देखना है। तो लास्ट ईयर से देखिए कितनी बेहतर ग्रोथ है। लास्ट ईयर 531 करोड़ की सेल हुई थी ट्रेस, और यहाँ पे 977 करोड़ तक यहाँ पे पहुँच गया है, जो कि बेहतर है। और उसी के चलते जो प्रॉफिट है कंपनी का वो डबल से भी बहुत ज़्यादा है, डबल से भी, ठीक है, ट्रिपल कह लीजिए, ठीक। तो इस हिसाब से इसके ऑपरेटिंग से प्रॉफिट ग्रोथ इसकी बढ़ी है। जून का देखा जाए ट्रेस तो वहाँ पे 101 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था, यहाँ पे 107 करोड़ का, तो लास्ट क्वार्टर से भी बेहतर है नंबर और लास्ट ईयर से तो बहुत बेहतर है ही। लास्ट ईयर से बहुत बेहतर वाली बात क्यों है ट्रेस, क्योंकि नेट प्रॉफिट आप देखिए 16 था यहाँ पे, यहाँ पे सेवनटीन फाइव और ये ट्रेस एक ऐसा मतलब पीरियड रहा कि कोविड के चलते लॉकडाउन लगा रहा, तब भी तब भी जो पहले से प्रोडक्शन हो रखी थी, manufacture हो रखे थे, उन्हीं की सेलिंग हो रही थी। और फिर उसके बाद क्योंकि फिर लॉकडाउन था तो स्टार्टिंग वाले पीरियड में तो किसी भी कंपनी को कुछ समझ में ही नहीं आ रहा था कि क्या है, मतलब क्या सिस्टम है, तो उसके चलते काफ़ी गिरावट रही और सभी लोग डरे वरे हुए थे। तो बस सिक्स करोड़ का प्रॉफिट हुआ था, जो कि जून का काफ़ी ख़राब था। उसके बाद से वापस से ये धीरे धीरे बेहतर हुआ और अभी जो 75 करोड़ का इसका प्रॉफिट चल रहा है। पर आपको एक चीज़ और नोटिस करने वाली है ट्रेस कि आप पुराने डाटास पे भी जाएंगे आप तो वहाँ से बहुत बेहतर हो गया है। जैसे कि आप इसका पूरा 2019 का देख सकते हैं, यहाँ से क्लियरली जितने भी इसके चार क्वार्टर यहाँ पे आपको दिखेंगे, अभी तो फ़िलहाल दो हैं नए वाले, आप दोनों में ही देखिए अराउंड 70 करोड़ के प्रॉफिट हैं, जो कि क्लियरली यहाँ पे ऐसे नंबर नहीं है। तो बेहतर ग्रोथ है और शेयर उसी हिसाब से आपको दिख भी रहा है। यहाँ पे 2010 से अब ये चीज़ को और बेहतर से समझने के लिए प्रॉफिट लॉस बुक पे देखेंगे आप, यहाँ पे ट्रेस 2010 से करंट टाइम लेवल तक का डाटा है, आपको यहाँ पे भी क्लियरली ग्रोथ दिखाई देगी, जो कि बेहतर है कंपनी के लिए। अभी 12 महीने का डाटा आप देखिए, वहाँ पे 233 करोड़ का प्रॉफिट चल रहा है, जो कि 10 साल के प्रॉफिटों से सबसे अभी हाई चल रहा है। नॉर्मली कंपनी हंड्रेड हंड्रेड करोड़ का भी प्रॉफिट यहाँ पे की, जो कोविड वाला बीता भी है उसमें भी 98 करोड़ का कंपनी को प्रॉफिट हुआ। मेन चीज़ है ट्रेस जो Steel के प्राइस में इंक्रीज, बाकी इसका सेल ग्रोथ प्रॉफिट ग्रोथ काफ़ी बेहतर है ही, सी ए जी आर भी कंपनी का काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, रिटर्न ऑन इक्विटी में थोड़ा सा लैग कर रहा है, बाकी कोई दिक्कत यहाँ पे नज़र नहीं आती है। और इसीलिए मैं शेयर को आपको रिकमेंड भी किया था बार बार कि आपको इसमें ज़रूर से अपनी होल्डिंग रखनी चाहिए, और रखे भी हैं लोग, खरीदे भी बड़ी मात्रा में है। बाकी इसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न से बात करें तो कोई दिक्कत नहीं है, अच्छी खासी इसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न नज़र आती है। चार्ट पे अपडेट ले लेते हैं ट्रेस, तो नतीजे अब क्लियरली आ चुके हैं ट्रेस, तो आप इसको जो देखिए, ठीक है, तो यहाँ पे नतीजे आने के बाद आप इसको क्लियरली खरीदने के लिए जा सकते हैं और एक सही प्राइस पे आपको ये मिल भी जाता है। आपको अगर इसको बाई करना है थ्री हंड्रेड सिक्स रुपीज़ के अराउंड से इस पर बेहतरीन पोजीशन मिल जाती है बाई करने के लिए, और उसके बाद आप इसको टारगेट लेके चल सकते हैं थ्री हंड्रेड थर्टी सिक्स का, और लॉन्ग होल्ड करेंगे आप इसको तो थ्री हंड्रेड सेवेंटी अराउंड का टारगेट आपको मिलेगा। और उसके बाद एक जो बहुत बड़ा टारगेट की बात करें टेस्ट, तो वो हम लोगों को इसमें ये एक बार चला जाए फोर हंड्रेड फोर्टी सेवन रुपीज़ तक का वो भी आ जाता है। तो इस हिसाब से इसकी अभी फ़िलहाल पे एंट्री के लिए लेवल है। आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा अगर डिप चाहते हैं तो टू हंड्रेड नाइन्टी रुपीज़ तक की डिप भी आपको इसमें देखने को मिल सकती है ख़रीदने के लिए। तो मैं एक तरीके से मिड में टू थ्री हंड्रेड के अराउंड मार्क कर देता हूँ, जो कि मिड का लेवल हो जाएगा बाई करने के लिए। बाकी इसकी सपोर्ट की भी लाइन मार्क कर देते हैं। टेक्निकल तो काफ़ी नीचे बता रहे हैं, पर हम लोग एक जो नज़र आ रहा है उसके अराउंड two hundred seventy eight rupees sixty पैसे से आप देख सकते हैं। बाकी इसका मैंने टारगेट इसमें मेंशन कर रखा है, आप इनको फॉलो करके चलिए। काफ़ी बेहतरीन कंपनी है, ट्रेंड भी पॉजिटिव है, तो long term व्यू में काफ़ी बढ़िया साबित होने वाली है। थैंक्स फॉर वॉचिंग इस वीडियो, मिलते हैं आपको नेक्स्ट कंपनी के साथ नेक्स्ट वीडियो।